हल्वा तो आप सभी को बहुत पसंद होगा तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्पेशल हल्वा जो कि आप बचे विपराठे या रोटी से सिर्फ 10 मिनट में बना सकते हैं अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करें तो फिर चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम बचा हुआ पराठा लेंगे और उसके छोटे टुकडे करेंगे और इससे ग्राइंड करके इसका चूड़ा बना लेंगे ये देखें पिल्कुल इस तरह से अब पैन में एक चमच घीर डालें और लो फ्लेम पे ड्राइफ रूट्स को रोस्ट कर ले अब नारियल का बुरादा रोस्ट करें सिर्फ तीस सेकंड के लिए इससे हलवे में और अच्छा टेस्ट आएगा ध्यान रहें तीस सेकंड से ज्यादा रोस्ट करेंगे तो नारियल जलने चालू हो जाएंगे तीस सेकंड बाद तुरंट इसमें एक गिलास दूद्र डालें और साथ में इसमें चार चमच चीनी भी डालें अब दूद को उबाल लें और फिर उसमें रोस्ट किये हुए ड्राइफ रूट्स चौप करके डाल दें और जो हमें पराठे का चूरा बनाया था वो भी डाल दें अब बस जब तक आपका दूद कम ना हो जाए तब तक इसे पकाईए अब गैस आफ करके उपर से एक चमच घी डाल दें और मिक्स करें अब बस जब दो जब तक राल दें स्वादेस्ट पराठे का हलवा तयार है